नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है PIYush Rai, आप देख रहे हैं QuestionHour Bharat. सबसे पहले तो होली की सबको हार्दिक शुभकामनाएं। उम्मीद है आप सबकी होली बहुत अच्छी गई होगी। अभी 2022 के चुनाव में पंजाब के अलावा भाजपा ने सारे राज्यों में जितने भी चुनाव हुए, चार राज्यों में जीत हासिल की, बहुत अच्छे मार्जिन से जीत हासिल की और पंजाब में भी Congress का सुपड़ा साफ हो गया। इस बात से कुछ Congress प्रेमियों को बहुत दुख हुआ और उनमें से एक है हमारे प्रिय dhruv rathee भैया,
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए। पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।
और उन्होंने एक वीडियो बनाई। वो वीडियो मैंने पूरी देखी, आज ही बनाई, अभी अभी जो आज डेट है, आधे घंटे पहले अपलोड हुई, और मैंने देखी, पूरी देखी, अच्छे से देखी। और पहली बार मुझे लगा कि इस बंदे ने कुछ बातें सही कही हैं और इसका दुख साफ-साफ झलक रहा था Congress के लिए। वो जो अंदर से पेन होता है ना, वो काट रहा था कि यार अब भाजपा के सामने किसको बचा के रखें। लेकिन फिर भी इस बंदे में इतना वो है कि इसने इस पूरी वीडियो के थ्रू ये कन्विंस करने की कोशिश की और या अपनी बात ये कन्वे करने की कोशिश की कि Congress ही एक विकल्प है और Rahul Gandhi ही एक विकल्प हैं, भले इसके कि बाकी लीडर्स को कोई नहीं जानता। और इन्होंने ऐसे करते करते अपना प्रयास किया कि ये भी लोग हैं, इनको भी जान लो, और अन्य भी लोग हैं Congress में। इसने एक तरीके से Congress को रोस्ट भी किया, क्रिटिसाइज़ भी किया और सॉफ्टली लोगों को ये भी कहने की कोशिश की कि हमारे पास यही एक विकल्प है। उसने Rahul Gandhi को ये सिखाने की कोशिश की और Congress पार्टी को ये सिखाने की कोशिश की कि बजाय इसके कि आप डायनेस्ट हो, बजाय इसके कि गांधी परिवार नहीं तो Congress ही ख़त्म, आपको समझना पड़ेगा कि कैसे politics की जाती है, ना कि कुछ महीने पहले एक्टिव होके। उसने एक तरीके से Congress पार्टी को ये सिखाने की कोशिश की कि अब आप ही एक सहारा हो, मोदी से पीआर सीख लो भले, और उसमें भी मोदी को टॉन्ट मार दिया क्योंकि आदत से लाचार, कुत्ते की पूंछ सीधी नहीं हो सकती। तो खैर टॉन्ट मारना कोई बुरी बात नहीं है, मार सकता है। हम लोग भी तो Rahul Gandhi को क्या क्या कह सकते हैं, तो उसमें भी तो दुख लगता ही होगा बेचारे को। और अभी Congress पार्टी हार गई तो बहुत रोया होगा। तो उसने एक तरीके से मनोव्यथा जाहिर की और कई पॉइंट्स बताया कि Congress पार्टी क्यों ख़त्म होने वाली है, और ये उम्मीद से कि शायद आ जाए, उसने कुछ टिप्स दी कि 2023 में जो छत्तीसगढ़ और राजस्थान में चुनाव होने वाले हैं उसमें अपने आप को बचा लो, नहीं तो 24 में विपक्ष कहलाने के लायक भी नहीं रहोगे। इनडायरेक्टली उसने ये कह दिया और कई शब्द तो डायरेक्टली भी कह दिए और कई ऐसी चीज़ें एक्सेप्ट की जो ये आम तौर पर भाजपा को क्रिटिसाइज़ करता है और Congress की बातें छुपा जाता है कि एनपीए था, अनएम्प्लॉयमेंट था और ये ख़राब था, वो ख़राब था, तुम ग्राउंड लेवल पे वर्क नहीं करते, नेता नहीं हो, ये नहीं हो, बहुत चीज़ें कही, लेकिन प्यार से ऐसा दिखाया कि अगर Congress वाले भी देखें तो उनको ये ना लगे कि मैं खिलाफ तो नहीं हो गया हूँ, कहीं पार्टी तो नहीं बदल ली मैंने। लेकिन खैर, तो आप भी ये वीडियो देखिए, मैं रिकमेंड करूँगा, हर वीडियो नहीं करता हूँ इसकी रिकमेंड। पहली बार मैंने dhruv rathee पे एक्चुअली पहली या दूसरी बार बात कर रहा हूँ उस पर, हमेशा मैं बात नहीं करता हूँ। dhruv rathee की वाली वीडियो देखिएगा, Link डिस्क्रिप्शन में है।
और समझने की कोशिश करिएगा, स्पेशली अगर वो लोग देखें जो Congress प्रेमी हैं, जो Congress के चमचे हैं, क्योंकि भाजपा वालों को तो भक्त कहा जाता है ना, तो Congress वालों को चमचा कहा जाता है। जो Congress के चमचे हैं वो इस वीडियो को अवश्य देखें, पूरी देखें, जो नैरेटिव वो देना चाहता है वो नैरेटिव ले लें, क्योंकि इस वीडियो को देखने के बाद आपको रियलाइज़ होगा कि सिर्फ dhruv rathee ही नहीं, पूरा इकोसिस्टम, पूरा पॉलिटिकल इकोसिस्टम, पूरा नैरेटिव, पूरा INDIA का नैरेटिव बदल चुका है। Congress में कलह हो चुकी है, एक दूसरे को क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है। अधीर रंजन चौधरी कपिल सिब्बल को क्या क्या नहीं कह चुके हैं कि इनका कोई अपना जनाधार नहीं है, कहाँ के नेता हैं, ये सिर्फ पार्टी में पावर एंजॉय करने के लिए आते हैं, वगैरह वगैरह वगैरह। और dhruv rathee ने भी कह दिया कि जब पार्टी सत्ता में होती है तो सलमान खुर्शीद और कपिल सिब्बल मंत्री बन जाते हैं, वरना अपना लॉयरगिरी करते हैं, खूब अपनी वकीली चमकाते हैं। सही बात है भाई, उनकी कोई सुनेगा नहीं पार्टी में तो वो अपने कमाने का सोर्स तो छोड़ेंगे नहीं ना। उनकी अपनी वकील की तरह तौर पे तो पहचान बहुत अच्छी है ना, भले नेता के तौर पे हो ना हो। और Congress का फ्यूचर कुछ नहीं है, Congress तो छत्तीसगढ़ भी हाथ से निकल जाएगा, ये भी मैं आज ही कह देता हूँ, एक साल पहले ही बहुत बड़ी प्रोबेबिलिटी निकल सकता है। और अब सिर्फ Congress में नहीं, Congress के बाहर भी, Congress समर्थकों में भी, जिस तरीके से प्रियंका गांधी को एक ऐसा चेहरा दिखाया जाता कि अगर एक बार वो लड़की ज़मीन पे पैर रख तो दे, जिस स्टेट में रख देगी वहाँ पे एकदम बिल्कुल लहर बन जाएगी और वो स्टेट Congress के पाले में आ जाएगा। रख दिया ना, सिर्फ दो सीटें आई। ये लोग लकी हैं या पनौती हैं, इसमें फ़र्क मिटता जा रहा है। और धीरे धीरे एक ऐसा वक्त भी आ सकता है कि जो भाजपा ने बात कही थी ना, Congress मुक्त Bharat, उसको बहुत जल्दी अचीव कर लेंगे। लेकिन दुख की बात तो ये है कि ये जो लिबरांडू हैं, लेफ्ट इकोसिस्टम, जो भी ये लोग हैं, ये अभी भी Congress से ही चिपक के रहना चाहते हैं। इन्होंने अभी भी यही एक्सेप्ट करके रखा है, और इस वीडियो में भी, कि Congress पार्टी के अलावा कोई विकल्प ही नहीं है। और धीरे धीरे सेंट्रिक होते हुए, और ये भी कह दिया, भले बहुत क्रिटिसाइज़ किया, ये तक कह दिया कि Rahul Gandhi के अलावा भी कोई विकल्प नहीं है Congress में। क्यों? आपने कभी अखिलेश यादव, केजरीवाल और कुछ खास और बड़े चेहरे तो बचे नहीं हैं, लेकिन अपोजिशन में कुछ तो लोग हैं, लेकिन नहीं, चमचागिरी कैसे छोड़ दी जाएगी। और ये भी लोग जानते हैं कि इन सब का भी कुछ खास नेशनल लेवल पे स्कोप नहीं है, और एक ही पार्टी बची है जो भाजपा के सामने नेशनल लेवल पे मुंह दिखा सकती है। मतलब जो पार्टी INDIA में जो आज़ादी के टाइम में उस वक्त जो पॉलिटिकल सिस्टम शुरुआत हुआ था कि पार्टियां होंगी, चुनाव होंगे, जो भी चीज़ें, उस वक्त से जानी जा रही है पहली पार्टी बन के, उस पार्टी का अस्तित्व तो ख़त्म होने वाला है। तो एक तरफ एक वो पार्टी जो ज़मीन पे मेहनत कर रही है और राज्य पे राज्य जीतते जा रही है, जनाधार पे जनाधार मिलता जा रहा है, तो कहीं ना कहीं तो उसका नैरेटिव स्ट्रांग है, कहीं ना कहीं तो जनता बेवकूफ़ नहीं है, इतनी बड़ी जनता जो चौदह, सत्रह, उन्नीस, बाईस, और मूड देख के लग रहा है चौबीस और आगे भी, तो जनता बेवकूफ़ तो नहीं है। क्यों वो जनता बेवकूफ़ नहीं कि जो केजरीवाल को दो दो तीन तीन बार सीएम बना दे और जब नेशनल लेवल पे बात हो तो सिर्फ भाजपा को वोट दे, एक सीट भी आम आदमी पार्टी को नहीं जाती। ऐसा क्यों? जनता समझदार है, वो जानती है कि किसको कहाँ तक रखना है, किस किसकी कितनी औकात है। खैर इस वीडियो में इतना मैं चाहता हूँ उसको ज़्यादा से ज़्यादा देखिए, शेयर करिए और dhruv rathee वाली वीडियो भी एक बार देख आइएगा। उसका अगर आप सही एंगल से देखेंगे, थोड़ा पॉलिटिकल एंगल लगाएंगे, थोड़ा सा अलग चश्मे से देखेंगे तो आपको उसका रोना दिखाई देगा और हेल्पलेसनेस दिखाई देगी कि कैसे भी करके मेरी कोई तो टिप्स इस्तेमाल कर लो और प्लीज़ भाजपा को टक्कर दे दो या हरा दो। हराना तो खैर दूर की बात है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए, महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा।